नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 12 अक्टूबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar ऐसा करने वाला देश में बना पहला राज्य। Bihar सब्जी विकास योजना के तहत सब्जी लगाने के लिए पाए subsidy. Bihar में पुलिसकर्मियों की छुट्टियों पर लगी रोक। Bihar से तीन देशों के लिए शुरू हो रहा डायरेक्ट फ्लाइट।
भारत ने अफगानिस्तान को आठ विकेट से पटकनी दी।
अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। भारतीय नौसेना में SSC Officer के लिए 224 पदों पर निकली भर्ती। भारतीय नौसेना ने short service commission officers entry जून 2024 के माध्यम से एग्जीक्यूटिव एजुकेशन और टेक्निकल ब्रांच के लिए कुल 224 पदों के लिए आवेदन मांगे हैं। ऐसे में वे इच्छुक उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो भारतीय नौसेना के आधिकारिक भर्ती portal join Indian navy dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 29 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न पदों के लिए विभिन्न योग्यता निर्धारित की गई है। ऐसे में इससे जुड़ी अधिक और शैक्षणिक योग्यता से जुड़ी अधिक जानकारी हासिल करने के लिए आप जारी की गई अधिसूचना को देख सकते हैं। Bihar ऐसा करने वाला देश का बना पहला राज्य। Bihar में प्रदूषण का लेवल पता लगाने के लिए ब्लॉक स्तर पर 534 सेंसर लगाते हुए ऐसा करने वाला पहला राज्य बन गया है। बता दें कि यह सेंसर आईआईटी कानपुर के इंक्यूबेशन सेंटर की ओर से तैयार किया गया है। मालूम हो कि इस सेंसर से अब प्रदूषण लेवल की भविष्यवाणी करने में काफी मदद मिलेगी। इस पर एसटीटी पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष डी के शुक्ला के द्वारा कहा गया है कि यदि हमारे पास सभी ब्लॉक का डेटा मौजूद रहेगा तो हम आसानी से विश्लेषण कर सकते हैं कि हमें उन किन क्षेत्रों में अधिक प्रयास की जरूरत है। उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इन 534 सेंसर के अलावा 35 ऑटोमेटिक सेंसर और 6 मोबाइल सेंसर भी लगाए जाएंगे और आगे अब 15 मैनुअल सेंसर लगाए जाने की योजना है। बता दें कि इस सेंसर के माध्यम से पीएम 2.5 रिलेटिव ह्यूमिडिटी टेम्परेचर के बारे में जानकारी मिल सकेगी। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे Bihar योग विद्यालय के बारे में। यह योग संस्थान दुनिया में अपनी तरह का पहला योग के विषय के लिए पूरी तरह समर्पित है। यह Patna से लगभग 172 किलोमीटर दूर एक शक्तिशाली ऊर्जा केंद्र पर munger में गंगा दर्शन परिसर के भीतर स्थित है। यह गंगा नदी की अनदेखी पहाड़ी के ऊपर है। श्री स्वामी शिवानंद सरस्वती ने पहली बार एक योग संस्थान का दर्शन किया था जब उन्होंने 1950 में ऋषिकेश में योग वेदांत वन अकादमी की स्थापना की थी। इस प्रेरणा को उन्नीस में munger में Bihar स्कूल ऑफ योग की स्थापना करने वाले श्री स्वामी सत्यानंद सरस्वती ने आगे बढ़ाया। इसके बाद गंगा दर्शन परिसर में स्वामी निर्जानंद सरस्वती ने अपने पूर्ववर्तियों के आशीर्वाद से उन्नीस सौ चौरानवे में Bihar योग भारती की स्थापना की, जिससे आध्यात्मिक दृष्टि के साथ अकादमिक और वैज्ञानिक पद्धति को जोड़कर योग विज्ञान के कुल दायरे को संरक्षित और पुनर्जीवित किया जा सके।
बीवाईबी nalanda और विक्रमशिला सीखने के दो महान आध्यात्मिक केंद्रों की तर्ज पर स्थापित किया गया है। यह योग वेदांत और अन्य संबंध विषयों के क्षेत्रों में लोगों के वर्तमान और भविष्य के आध्यात्मिक जागृति के लिए एक पारदर्शी के रूप में इन प्राचीन केंद्रों द्वारा शुरू किया गया काम जारी रखता है। आश्रम सहित यह संस्थान व्यापक योग शिक्षा प्रदान करने वाला दुनिया में अपनी तरह का पहला संस्थान है। smart prepaid meter के संबंध में जानी ये जानकारी। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की ओर से एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर smart prepaid meter को लेकर विद्युत विभाग के द्वारा यह दावा किया गया है कि smart prepaid meter एक ऊर्जा मीटर है जो उपभोक्ता को बिजली खपत का स्वयं नियंत्रण करने की सुविधा प्रदान करता है। स्मार्ट मीटर prepaid meter उपभोक्ताओं को अग्रिम भुगतान के साथ साथ ऊर्जा संरक्षण, बिजली चोरी की रोकथाम और रिमोट मॉनिटरिंग सुविधा प्रदान करता है। ऐसे में अगर आप भी smart prepaid meter में ऊर्जा की खपत या बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो Bihar बिजली स्मार्ट मीटर ऐप पर जाना होगा। मालूम हो कि smart prepaid meter लगाने के लिए कोई भी शुल्क नहीं देना होता। वहीं वहीं इससे जुड़ी शिकायत करने के लिए एट the rate सेवा dash S B P D C L या एट the rate सेवा dash N B P D C L पर ट्वीट पर ट्वीट कर सकते हैं या हेल्पलाइन नंबर एक नौ एक दो पर संपर्क किया जा सकता है या मौजूदा कॉल सेंटर पर जाकर अपनी परेशानी की रिपोर्ट दर्ज की जा सकती है। Bihar में विधवा पेंशन लेने के लिए अब घर बैठे करें आवेदन। Bihar सरकार की ओर से विधवा महिलाओं को आर्थिक मदद पहुंचाने और उन्हें सशक्त बनाने के लिए लक्ष्मीबाई सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना चलाई जाती है, जिसके तहत महिलाओं को हर महीने तीन सौ रुपये और सालाना छत्तीस सौ रुपये की पेंशन दी जाती है। ऐसे में अब इस योजना का लाभ उठाने के लिए विधवा महिलाओं को सरकारी दफ्तरों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, क्योंकि अब वे घर बैठे ही इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने के लिए महिलाओं को समाज कल्याण विभाग की site H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash social welfare slash पर जाना होगा। बता दें कि इस योजना का लाभ लेने वालों के लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत इस योजना का लाभ लेने के लिए विधवा महिला की उम्र 18 साल से अधिक होनी चाहिए और साथ ही Bihar की स्थायी निवासी भी होनी चाहिए और उसके परिवार का सालाना आय साठ हजार से कम होना चाहिए। अवैध कब्जा को लेकर Bihar सरकार हुई सख्त। Bihar में सरकारी जमीन पर अवैध कब्जा को लेकर अब Bihar सरकार की ओर से सख्ती दिखाते हुए यह फैसला लिया गया है कि जिन भी सरकारी जमीन और परिसरों पर कब्जा किया गया है उसे खाली कराया जाएगा और अगर जरूरत पड़ती है तो कब्जाधारी से जुर्माने की मोटी रकम भी वसूली जाएगी। बता दें कि सरकार की ओर से इस काम को करने के लिए Bihar सरकार परिसर अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत शक्तियों का प्रयोग करते हुए भवन निर्माण विभाग के संयुक्त सचिव संजय कुमार को सक्षम प्राधिकार की शक्तियां सौंपी गई है। ऐसे में प्राधिकार प्रमुख संबंधित क्षेत्रों का मुआयना करेंगे और सरकारी परिसर, जमीन, मकान को कैसे कब्जा से मुक्त कराना है इसकी रणनीति बनाएंगे और साथ ही संबंधित परिसर को मुक्त कराएंगे।
Bihar में पुलिसकर्मियों की छुट्टियों पर लगी रोक। पुलिस मुख्यालय के अपर पुलिस महानिदेशक संजय सिंह के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर इस बात की जानकारी दी गई है कि पर्व त्योहारों को लेकर Bihar में पुलिसकर्मियों की छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि त्योहारों को लेकर मुख्यालय स्तर से 12,500 अतिरिक्त सिपाही जिलों में भेजे जाएंगे। इसके अलावा 33 कंपनी Bihar सशस्त्र पुलिस और 4500 होमगार्ड की प्रतिनियुक्ति की गई है। इसके अलावा केंद्रीय बलों की 12 कंपनी भी मांगी गई है। इसके साथ ही आर्म्स वेरिफिकेशन भी शुरू कर दिए गए हैं। उन्होंने बताया कि अभी तक तिहत्तर हजार पाँच सौ तिरानवे हथियारों में से बावन हजार से अधिक का सत्यापन किया जा चुका है। मालूम हो कि Bihar में दिवाली और अन्य मौकों पर तेज आवाज करने वाले पटाखों की खरीद, बिक्री, भंडारण व इसे फोड़ने पर पाबंदी लगाई गई है। Bihar सब्जी विकास योजना के तहत सब्जी लगाने के लिए पाए subsidy. Bihar सरकार के कृषि विभाग की ओर से Bihar सब्जी विकास योजना के तहत किसानों को सब्जियां लगाने के लिए अनुदान उपलब्ध करवाया जाता है। ऐसे में अगर आप भी इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो आप उद्यान निदेशालय कृषि विभाग की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की शुरुआत हो चुकी है। मालूम हो कि इस योजना के तहत सरकार की ओर से 75% तक का अनुदान दिया जाता है, यानी कि अगर लागत इकाई दर दस रुपए है तो आपको अनुदान के रूप में सात दशमलव पाँच रुपए दिए जाएंगे। हालांकि इसके लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत आवेदक Bihar का स्थायी निवासी होना चाहिए। आवेदक के पास सब्जी लगाने के लिए खुद का जमीन होना चाहिए। आवेदक मूल रूप से किसान होना चाहिए। बता दें कि इस योजना का लाभ Patna, मगध एवं तिरहुत प्रमंडल के सभी जिला को मिलेगा। BPSC ने शिक्षक भर्ती ओएमआर सीट डाउनलोड करने की तारीख बढ़ाई आगे। Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित की गई शिक्षक भर्ती परीक्षा का ओएमआर सीट आयोग की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है और इसे डाउनलोड करने की अंतिम तारीख 10 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई थी, जिसे अब BPSC की ओर से बढ़ाकर 15 अक्टूबर 2023 तक कर दिया गया है। ऐसे में वे अभ्यर्थी जिन्होंने अब तक ओएमआर सीट को चेक और डाउनलोड नहीं किया है, वे आयोग की आधिकारिक वेबसाइट W W W dot online B P S C dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर अपने रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर की मदद से चेक और डाउनलोड कर सकते हैं। आयोग की ओर से माध्यमिक शिक्षकों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 4 सितंबर से लेकर 15 सितंबर तक पूरा कर लिया गया है। वहीं अब बहुत जल्द ही प्राथमिक शिक्षक पदों की आंसर की भी जारी कर दी जाएगी। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे नीलाक्षी सिंह के बारे में। नीलाक्षी सिंह एक समकालीन हिंदी लेखिका हैं। 2004 में उन्होंने साहित्य अकादमी golden jubilee award, Kalinga book of the year award 2021 और वैली ऑफ वर्ड्स अवार्ड 2022 जीता। नीलाक्षी सिंह के लघु कहानी संग्रह परिंदे का इंतजार सा कुछ और जिनकी मुट्ठियों में सुरक्षा को साहित्यिक आलोचकों द्वारा सराहा गया है। उनके परिंदे संग्रह के शीर्षक कहानी समकालीन भारतीय साहित्य में एक क्लासिक कहानी के रूप में खड़ी है। उनका नया उपन्यास खेला एक उत्कृष्ट कृति है और अपने सशक्त वर्णन और भाषा के लिए प्रशंसित है। यह उपन्यास सत्ता की संरचनाओं, तेल की राजनीति, अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों और सबसे बढ़कर एक सामान्य व्यक्ति के प्रतिरोध के सभी रंगों का मानचित्रण है। खेला ने K L F book of the year award 2021।
प्रोफेसर ओपी मालवीय और भारती देवी सम्मान 2021 और वैली ऑफ वर्ड्स अवार्ड 2022 जीता। उनके नवीनतम नॉन फिक्शन शीर्षक हुकुम देश का इक्का खोटा ने पहला सेतु पांडुलिपि सम्मान 2022 में जीता। पूर्व मध्य रेलवे के 22 ट्रेनों का परिचालन रद्द। पूर्वोत्तर रेलवे के लखनऊ मंडल के बुढ़वल सीतापुर खंड पर स्थित बुढ़वल सूर्या मऊ स्टेशनों के मध्य दोहरीकरण कार्य के परिप्रेक्ष्य में Bihar से गुजरने वाली कई ट्रेनों के परिचालन को रद्द कर दिया गया है। बता दें कि जिन ट्रेनों के परिचालन को रद्द किया गया है उनमें शून्य चार छह पाँच चार अमृतसर न्यू जलपाईगुड़ी विशेष गाड़ी, शून्य चार छह पाँच तीन न्यू जलपाईगुड़ी अमृतसर विशेष गाड़ी, एक पाँच पाँच तीन एक और एक पाँच पाँच तीन दो saharsa अमृतसर saharsa एक्सप्रेस, एक चार शून्य एक शून्य और एक चार शून्य शून्य नौ आनंद विहार बापूधाम मोतिहारी आनंद विहार टर्मिनस एक्सप्रेस, शून्य पाँच सात तीन तीन और शून्य पाँच सात तीन चार कटिहार अमृतसर कटिहार विशेष गाड़ी, एक पाँच पाँच तीन शून्य और एक पाँच पाँच दो नौ Anand Vihar terminus Saharsa Anand Vihar terminus express, एक दो पाँच तीन शून्य और एक दो पाँच दो नौ Lucknow junction Pataliputra express Lucknow junction एक पाँच शून्य सात आठ और एक पाँच शून्य सात सात गोमती नगर कामाख्या गोमती नगर एक्सप्रेस एक पाँच छः पाँच पाँच और एक पाँच छः पाँच छः कामाख्या श्री माता वैष्णो देवी कटरा कामाख्या एक्सप्रेस एक दो दो शून्य चार और एक दो शून्य शून्य तीन अमृतसर saharsa अमृतसर एक्सप्रेस एक दो चार शून्य सात और एक दो चार शून्य आठ न्यू जलपाईगुड़ी अमृतसर न्यू जलपाईगुड़ी एक चार छः शून्य चार और एक चार छः शून्य तीन अमृतसर saharsa अमृतसर एक्सप्रेस शामिल है। इनके अलावा कई ट्रेनों के मार्ग में भी परिवर्तन किया गया है। Bihar से तीन देशों के लिए शुरू हो रहा डायरेक्ट फ्लाइट राज्यवासियों के लिए अच्छी खबर है। बता दें कि 14 अक्टूबर से राज्य से तीन अलग अलग देशों के लिए सीधी फ्लाइट सेवा की शुरुआत होने वाली है, जिसमें म्यांमार, भूटान और थाईलैंड है। मालूम हो कि गया में स्थित अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से 14 अक्टूबर को इंटरनेशनल उड़ान शुरू करने का शेड्यूल जारी किया गया है, जिसके तहत म्यांमार एयरवेज 14 अक्टूबर से उड़ान शुरू करेगा, जिसमें यंगून गया यंगून फ्लाइट सप्ताह में छह दिन मंगलवार से रविवार तक के लिए विमान सेवा मिलेगी और म्यांमार नेशनल एयरलाइंस 18 नवंबर से सोमवार, बुधवार, शुक्रवार, रविवार के लिए विमान सेवा संचालित करेगी। वहीं बैंकॉक के लिए गया से उनतीस अक्टूबर से बुधवार, शुक्रवार और रविवार के लिए फ्लाइट सेवा शेड्यूल की गई है। इसके अलावा भूटान की ड्रुक एयरवेज के द्वारा तीन दिसंबर से पारो गया पारो फ्लाइट का संचालन बुधवार और रविवार को किया जाएगा। Bihar में यहाँ खुलेगा भारत का पहला नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर। बहुत जल्दी Bihar की राजधानी patna में भारत का पहला नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर खुलने वाला है। बता दें कि यह सेंटर patna में गंगा नदी के किनारे स्थित patna यूनिवर्सिटी के लॉ कॉलेज के पास ढाई एकड़ जमीन पर 30 करोड़ की लागत से खुलने वाला है, जिसके निर्माण कार्य का लक्ष्य भवन निर्माण विभाग के द्वारा नवंबर के आखिर तक पूरा करने का रखा गया है। ऐसे में इस नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का उद्घाटन कार्यक्रम दिसंबर में किया जाएगा। बता दें कि सेंटर की जिम्मेदारी पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग को मिली है, जिसमें patna यूनिवर्सिटी भी शामिल है। इस रिसर्च सेंटर के भवन में ऑडिटोरियम, लाइब्रेरी, रिसर्च लैब के साथ पीयू की पीजी एनवायरमेंटल साइंस की पढ़ाई भी करवाई जाएगी। मालूम हो कि इस सेंटर के लिए 22 सदस्यीय कमेटी बनाई गई है। प्रदेश में मौसम बना रहेगा शुष्क। Bihar का मौसम अचानक से बदल गया है। पिछले दिनों राजधानी patna के साथ ही आसपास के जिलों में तेज गर्म हवा के साथ बारिश दर्ज की गई है। इस लोगों को तेज गर्मी और उमस का सामना करना पड़ा। आपको बता दें कि पिछले तीन दिनों से प्रदेश में तेज गर्मी के कारण लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि राजधानी patna और उसके आसपास के इलाकों में हुई बारिश के बाद से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। मौसम के जानकारों का कहना है कि आने वाले एक दो दिनों में बाकी बचे जिलों से भी मानसून की विदाई हो जाएगी। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया गया है कि मौसम शुष्क बना रहेगा। साथ ही बारिश को लेकर किसी भी तरह का कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है। माना जा रहा है कि इस बार ठंड के दिनों में कमी आएगी। हालांकि जिस दिन न्यूनतम तापमान कम होगा उस दिन पारा और भी नीचे जाएगा। अगले एक सप्ताह तक प्रदेश में बारिश होने की संभावना न के बराबर है। बस में लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस लगाना और एक्टिव रखना अनिवार्य। परिवहन विभाग की ओर से Bihar में कमर्शियल यात्री गाड़ी में ट्रैकिंग डिवाइस लगवाना अनिवार्य कर दिया गया है और साथ ही डिवाइस को एक्टिव रखना भी कहा गया है। ऐसे में अगर डिवाइस को एक्टिव नहीं रखा जाता है तो बस के लाइसेंस रद्द कर दिए जाएंगे और साथ ही कार्रवाई भी की जाएगी। इन गाड़ियों की परमिट भी जारी नहीं की जाएगी। बता दें कि राज्य परिवहन प्राधिकार की बैठक में आई आवेदकों और आपत्तिकर्ताओं को निर्देश दिया गया है कि बसों पर परमिटधारी का नाम, पता, परमिट संख्या, परमिट की वैधता इत्यादि भी अंकित करना अनिवार्य है। वहीं इसके अलावा पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के पुराने बसों को patna नगर निगम, दानापुर नगर परिषद, फुलवारी शरीफ नगर परिषद, गया और muzaffarpur नगर सीमा के क्षेत्र में परिचालन नहीं किया जाएगा। गौतम अडानी को पछाड़ मुकेश अंबानी बने नंबर वन। हुरुन इंडिया और 360 वन वेल्थ द्वारा संयुक्त रूप से जारी की गई इस हुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2023 जारी कर दी गई है, जिसमें सबसे पहले स्थान पर अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी को पीछे छोड़ते हुए रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के चेयरमैन मुकेश अंबानी आठ लाख आठ हजार सात सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की संपत्ति के साथ पहले पायदान पर आ गए हैं। वहीं अब गौतम अडानी चार लाख चौहत्तर हजार आठ सौ करोड़ रुपए के साथ इस लिस्ट में दूसरे स्थान पर हैं। तीसरे नंबर पर दो लाख अठहत्तर हजार पाँच सौ करोड़ रुपए के साथ सीरम इंस्टीट्यूट की प्रमोटर पूनावाला फैमिली है। चौथे नंबर पर दो लाख अट्ठाईस हजार नौ सौ करोड़ रुपए के साथ एचसीएल के शिव नादर और परिवार है। वहीं पांचवें नंबर पर एक लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ करोड़ रुपए के साथ गोपीचंद हिंदुजा एंड फैमिली इस लिस्ट में शामिल है। जातीय गणना की रिपोर्ट पर सीएम नीतीश का बयान। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा जेपी जयंती के अवसर पर जेपी की मूर्ति पर माल्यार्पण करने के बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए जातीय गणना की रिपोर्ट पर बयान देते हुए कहा गया कि जातीय गणना की रिपोर्ट को विधायकों से प्रतिक्रिया लेने के लिए आगामी शीतकालीन सत्र के दौरान विधानमंडल के दोनों सदनों में रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि इस पर सभी दलों से विचार विमर्श कर विकास की रूपरेखा भी तैयार की जाएगी। Bihar में जातीय गणना के आंकड़े जारी करने के बाद अब देश के अन्य राज्यों में जाति गणना करने की मांग की जा रही है। वहीं आरक्षण का दायरा बढ़ाने पर उन्होंने कहा कि सदन के पटल पर सभी निष्कर्ष रखने से पहले वह इस तरह की किसी भी बात पर टिप्पणी नहीं करेंगे। सरकार का जो भी करना होगा वो करेगा, लेकिन अभी इस पर कोई टिप्पणी नहीं।
चार नए प्रवक्ताओं की सूची राजद ने की जारी। राजद के जनरल सेक्रेटरी अब्दुल बारी सिद्दीकी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि राष्ट्रीय जनता दल के द्वारा चार नए राष्ट्रीय प्रवक्ताओं की लिस्ट जारी कर दी गई है, जिसमें प्रोफेसर अनवर पासा और जयंत जिज्ञासु को राष्ट्रीय प्रवक्ता बनाया गया है। वहीं प्रियंका भारती कुशवाहा और कंचन यादव भी राष्ट्रीय प्रवक्ता बने हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसको लेकर राष्ट्रीय जनता दल की ओर से अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है, जो कि बीते दिन यानी कि बुधवार को जारी की गई।
भारत ने अफगानिस्तान को आठ विकेट से पटकनी दी। विश्व कप 2023 में भारत का विजयी अभियान जारी है। अपने दूसरे मैच में टीम इंडिया ने अफगानिस्तान को आठ विकेट से हरा दिया। दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में खेले गए इस मुकाबले में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए अफगानिस्तान ने 50 ओवर में आठ विकेट गंवाकर दो सौ बहत्तर रन बनाए थे। इसके जवाब में भारत ने 35 ओवर में दो विकेट गंवाकर लक्ष्य हासिल कर लिया। कप्तान रोहित शर्मा ने चौरासी गेंदों में 16 चौके और पाँच छक्के की मदद से 131 रन की पारी खेली। वहीं विराट कोहली छप्पन गेंदों में 55 रन बनाकर नाबाद रहे। उन्होंने 35वें ओवर की आखिरी गेंद पर चौका लगाकर टीम इंडिया को जीत दिलाई। यह विराट के वनडे करियर का अड़सठवां अर्धशतक रहा। वहीं यह उनका लगातार दूसरा अर्धशतक रहा। भारत का अगला मैच अब 14 अक्टूबर को अहमदाबाद में पाकिस्तान के खिलाफ खेला जाएगा।
पप्पू यादव ने की Bihar में तीन उप मुख्यमंत्री बनाने की मांग। पूर्व सांसद और जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो पप्पू यादव के द्वारा जाति आधारित गणना के आधार पर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से राज्य में तीन उप मुख्यमंत्री बनाने की मांग की है। उन्होंने कहा कि हर समाज का एक प्रतिनिधि होना चाहिए जो उच्च स्तर पर उनकी बातों और अधिकारों की लड़ाई लड़ सके और उन्हें उनका हक दिला सके। उन्होंने कहा कि प्रदेश में जो जाति गणना हुई है वह सही है, इसलिए अब इस पर विवाद खत्म होना चाहिए। लेकिन अब जरूरी है कि रोग द्वेष को छोड़कर इस गणना के आधार पर सरकार उन सभी समाज की राजनीतिक हिस्सेदारी बढ़ाए। उन्होंने कहा कि अगर सरकार समाज का विकास चाहती है तो सभी समाज के लोगों की भागीदारी राजनीतिक स्तर पर होनी चाहिए। इसके लिए सरकार की ओर से जल्द से जल्द कोई कदम उठाया जाए और उनकी राजनीतिक भागीदारी सुनिश्चित करने का काम किया जाए। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। ब्रिटिश सरकार ने अठारह सौ इकहत्तर में क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट लागू किया, जिसके तहत 160 स्थानीय समुदायों को अपराधी जाति घोषित कर दिया गया। पहले क्रांतिकारी और बाद में गांधी जी की अनुयायी पेरीन बेन का जन्म अठारह सौ अट्ठासी में हुआ। प्रसिद्ध वैज्ञानिक आत्माराम का जन्म 1908 में हुआ। भाजपा की लोकप्रिय नेता और ग्वालियर की राजमाता विजया राज सिंधिया का जन्म 1919 में हुआ था। प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ पंजाब के राज्यपाल पूर्व लोकसभा अध्यक्ष शिवराज पाटिल का जन्म 1935 में हुआ। शिवकुमार बिलग्रामी का जन्म उन्नीस में हुआ। वे समकालीन गीतकार एवं गजलकार हैं, जो अपने मौलिक लेखन और चिंतन के लिए जाने जाते हैं। समाजशास्त्र किरण मिश्रा का जन्म 1980 में हुआ। भारतीय स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया का निधन उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ।
वाइल्ड में आज हम बात करेंगे इंटेलिजेंस ब्यूरो के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे इंटेलिजेंस ब्यूरो के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर इंटेलिजेंस ब्यूरो की ओर से जारी एक पत्र में प्राप्तकर्ता पर कई आरोप लगाए जा रहे हैं और जवाब मांगा जा रहा। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। भारत सरकार के अधीन किसी भी संगठन द्वारा ऐसा कोई पत्र जारी नहीं किया गया है। कभी भी ऐसे ईमेल का जवाब न दें। ट्विटर पर भद्दे कमेंट से है परेशान तो ऑन कर लीजिए ये सेटिंग। ट्विटर पोस्ट पर कौन कौन रिप्लाई कर सकता है, इसको लेकर कंपनी एक नया फीचर देने वाली थी। अब ट्विटर ने आधिकारिक तौर पर इस फीचर को लॉन्च कर दिया है और इसकी जानकारी एक एक्स पोस्ट के जरिए शेयर की गई है। अब वेरीफाइड और फ्री यूजर्स दोनों ये तय कर सकते हैं कि उनकी पोस्ट पर कौन रिप्लाई करेगा। दूसरी भाषा में कहे तो आप सिर्फ वेरीफाइड अकाउंट को रिप्लाई का ऑप्शन देकर भद्दे और नफरत कमेंट्स को बंद कर सकते हैं। अभी तक ट्विटर केवल तीन तरह की सेटिंग यूजर्स को पोस्ट में देता था, जिसमें एवरीवन, पीपल you follow और पीपल you mention का ऑप्शन आता था। यानी इन तीनों में से जो भी ऑप्शन को आप चुनेंगे वही लोग आपके पोस्ट पर कमेंट कर पाएंगे। हालांकि अब कंपनी ने एक और ऑप्शन वेरीफाइड के साथ साथ फ्री यूजर्स को दिया है। नया ऑप्शन आपको पोस्ट के अंदर हू कैन रिप्लाई के अंदर मिलेगा। अब एक और भारतीय अमेरिकी माइक्रोसॉफ्ट के जनरेटिव एआई का करेगी नेतृत्व। गूगल की पूर्व कार्यकारी माइक्रोसॉफ्ट में कॉरपोरेट उपाध्यक्ष के रूप में उत्पाद विकास, डिजाइन और राजनीति में 20 वर्षों से अधिक अनुभव के साथ एक भारतीय अमेरिकी तकनीकी उद्योग के दिग्गज शामिल हुई है। बता दें कि अब अपर्णा चिन्नाप्रागदा माइक्रोसॉफ्ट 365 और माइक्रोसॉफ्ट डिजाइनर में जनरेटिव एआई प्रयासों का नेतृत्व करेंगी। बता दें कि यह एक ऐसा सॉफ्टवेयर उत्पाद है जो एडोब और कैनवा के साथ प्रतिस्पर्धा करता है। अपर्णा चिन्नाप्रागदा ने एक लिंक्डइन पोस्ट में कहा है कि जनरेटिव एआई के साथ ऐसे उत्पाद बनाने का अवसर है जो तुरंत और आसानी से आपके इरादे और कल्पना को जीवन में लाते हैं। यही कारण है कि मैं यह साझा करते हुए बेहद उत्साहित हूँ कि मैं एआई फर्स्ट क्रिएशन अनुभवों पर अग्रणी प्रयासों के लिए कॉर्पोरेट वीपी के रूप में माइक्रोसॉफ्ट में शामिल हो रही हूँ। कई महीनों में माइक्रोसॉफ्ट सीईओ सत्या नडेला के साथ अपनी बातचीत के दौरान वह एआई का उपयोग करके दुनिया भर में लोगों और संगठनों को सशक्त बनाने के उनके दृष्टिकोण की गहराई से सराहना करती है। राजस्थान में बदल गई चुनाव की तारीख, अब होगी इस दिन। बीते दिन चुनाव आयोग के द्वारा राजस्थान में होने वाले विधानसभा चुनाव की तारीख को बदल दिया गया है। बता दें कि अब यह चुनाव 23 नवंबर के बजाय 25 नवंबर को किया जाएगा। मालूम हो कि सत्ताधारी पार्टी कांग्रेस के द्वारा चुनाव आयोग से तारीख को बदलने की मांग की गई थी। वहीं बीजेपी को भी लगता है कि 23 नवंबर को मतदान होने से उसे नुकसान हो सकता है, इसलिए अब चुनाव की तारीख 25 नवंबर निर्धारित की गई है। हालांकि परिणाम घोषित करने की तारीख पहले की तरह ही 3 दिसंबर का निर्धारित किया गया है। इसमें किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं किया गया है। दरअसल 23 नवंबर को देवउठनी एकादशी है और उस दिन राजस्थान में करीब पचास हजार के आसपास शादियां होती हैं। ऐसे में इस दिन मतदान भी कम हो सकता है, जिसका खामियाजा राजनीतिक दलों के उम्मीदवारों को उठाना पड़ेगा।
हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि BPSC, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में Bihar के पश्चिम चंपारण के किसको जियोग्राफिकल इंडिकेशन जीआई टैग प्राप्त हुआ है? ऑप्शन ए लाल मक्का, ऑप्शन बी मरचा धान, ऑप्शन सी धान, ऑप्शन डी चावल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मरचा धान। अगला सवाल, हाल ही में वायुसेना प्रमुख air chief marshal V R Chaudhari ने कहा में वार्षिक वायुसेना दिवस परेड के दौरान भारतीय वायुसेना के नए ध्वज का अनावरण किया है? Option A Prayagraj, option B Lucknow, option C Hyderabad, option D Chennai. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए प्रयागराज। अगला सवाल, 1956 में राज्यों के पुनर्निर्माण के समय Bihar का कौन सा जिला पश्चिम बंगाल में पहुंचा दिया गया था? Option A Midnapore, option B Purulia, option C Bankura, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पुरुलिया। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी Bihar के मगध साम्राज्य की राजधानी थी? Option A nalanda, option B Gaya, option C Rajgir, option D vaishali. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी राजगीर। अगला सवाल, पाल वंश के बाद Bihar में 12वीं सदी में किसका राज्य रहा? ऑप्शन ए नुहानी वंश, ऑप्शन बी खिलजी वंश, ऑप्शन सी गुढ़वाल वंश, ऑप्शन डी तुगलक वंश। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी गुढ़वाल वंश। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है श्वेता रॉय, नुन्नू गोलू कुमार, सुरेंद्र कुमार, प्रदीप कुमार, कुश कुमार यादव, अशोक कुमार, गोनर शर्मा, जितेंद्र ठाकुर, बुद्धा सिंह, उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद फहीम, रविशंकर, अतीक खान, प्रभात जायसवाल, सोनू कुमार तांती। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में दुर्गा पूजा को लेकर क्या-क्या तैयारियां की जा रही हैं? अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।